सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है CSIR की जो वैकेंसीज यहाँ पर जो रिलीज़ हुई SECTION OFFICER की और असिस्टेंट SECTION OFFICER की, तो इसका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा, ये जानकारी हम लोग यहाँ पे इस वीडियो में यहाँ पे कवर करेंगे। और हम लोग बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो इसमें दो अलग-अलग तरीके की पोस्ट है, SECTION OFFICER की है और असिस्टेंट SECTION OFFICER की। तो सभी कैंडिडेट्स ने दोनों ही पोस्ट के लिए अप्लाई किया, क्योंकि इसमें सिर्फ आप लोगों से Graduation ही मांगा गया था, कोई भी ग्रेजुएट डिग्री है आप लोग इस vacancy के लिए अप्लाई कर सकते थे। और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इसके लिए आप लोगों ने यहाँ पे फिल किया। नीचे आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो सभी जो पोस्ट यहाँ पे जो निकाली गई, इसमें स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आपको बता दिया गया कि कौन-कौन से सेक्शंस इसमें आप लोगों से पूछे जाएँगे। तो इसमें देखिए जो आपका स्कीम है एग्ज़ाम की, तो इसमें पेपर वन है, पेपर टू है, पेपर थ्री है और फिर इसके बाद इंटरव्यू है। तो ये सभी स्टेजेस से जो है आप लोगों को यहाँ पे जो है इसमें यहाँ पे शामिल होना है। और जो पेपर वन है इसमें आपका जीए जनरल अवेयरनेस का पार्ट पूछा जाएगा और इसमें इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन का पार्ट इसमें आपसे पूछा जाएगा। पेपर वन जो है डेढ़ सौ मार्क्स का रहेगा, इसके लिए आपको दो घंटे मिलेंगे, जिसमें से जनरल अवेयरनेस के सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपसे यहाँ पे पूछे जाएँगे। तो अवेयरनेस मीन्स जी के, करंट अफेयर्स, ये वाला पार्ट जो है इसमें से सौ प्रश्न रहेंगे और इसमें पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स की negative marking भी रहने वाली है। और इसके बाद जो इंग्लिश वाला पार्ट है, तो इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन, तो इसमें से आप लोगों के पचास क्वेश्चंस इसमें आप लोगों से पूछे जाएँगे और इसमें भी पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स की negative marking इसमें आप पे रहने वाली है। तो सौ सवाल जीके के, पचास सवाल इंग्लिश के इसमें आपसे कवर आपके किए जाएँगे। पेपर टू जो आप लोगों का होगा उसमें देखिए जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग और मैथ, तो ये दो सौ मार्क्स का रहेगा और इसके लिए आपको ढाई घंटा आपको इसमें यहाँ पे दिया जाएगा। तो इसमें देखिए कुल मिला के दो सौ सवाल है, ये कंबाइंड सवाल आप लोगों से जनरल इंटेलिजेंस के, रीजनिंग के और मैथमेटिक्स के, तो इसमें से आपके दो सौ सवाल इसमें आपसे पूछे जाएँगे। और इसके बाद पेपर थ्री जो है इंग्लिश हिंदी में आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर रहेगा, इसमें ऐसे प्रेसाइसेस, लेटर और एप्लीकेशन राइटिंग, तो ये 150 मार्क्स यहाँ पे कैरी करेगा, इसके लिए आपको दो घंटे इसमें यहाँ पे मिलेंगे। फिर इसके बाद जो है लास्ट में आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, तो इंटरव्यू हंड्रेड मार्क्स का रहेगा और ये SECTION OFFICER की पोस्ट के लिए सिर्फ आप लोगों से बोला जा रहा, असिस्टेंट SECTION OFFICER की पोस्ट के लिए इंटरव्यू नहीं है। और यहाँ पे SECTION OFFICER की पोस्ट के लिए इंटरव्यू में आपको इसमें यहाँ पे शामिल होना है। सीपीटी भी जो है यहाँ पे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ये असिस्टेंट SECTION OFFICER की पोस्ट के लिए यहाँ पे रहेगा, क्योंकि इसमें इंटरव्यू नहीं है, तो इसमें आपसे यहाँ पे प्रोफिशिएंसी टेस्ट रहेगा, ये हंड्रेड मार्क्स आपका यहाँ पे कैरी करेगा। तो देखिए चाहे SECTION OFFICER की पोस्ट हो, चाहे असिस्टेंट SECTION OFFICER की पोस्ट हो। पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री, तो ये सभी कैंडिडेट्स को जो है, ये सभी टॉपिक्स आपको जो है तैयार करने होंगे। ये परीक्षा में आप लोगों से पूछे जाएँगे। वही बात लिखी है, part one, part two and part three will be common and compulsory for all the post. तो चाहे SECTION OFFICER की पोस्ट हो, चाहे असिस्टेंट SECTION OFFICER की पोस्ट हो, दोनों को यह part one, part two, part three ये आपको जो है तैयार इसमें करने होंगे। जो भी पेपर है आपका इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में यहाँ पे रहने वाला है। और जो इंग्लिश वाला जो पोर्शन है वो इंग्लिश ही लैंग्वेज में आपको इसमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। जो इंग्लिश के सवाल आपसे पूछे जाएँगे तो उसका जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश यहाँ पे रहने वाला है। इसके बारे में आपको जानकारी दे दी गई है। तो इसमें मिनिमम थ्रेशोल्ड मार्क्स, तो मिनिमम पासिंग मार्क्स भी यहाँ पे रखे गए हैं और ये कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा यहाँ पे निर्धारित किए गए हैं, डिसाइड यहाँ पे किए गए हैं। तो मिनिमम पासिंग मार्क्स आपको लेकर आने ही होंगे एग्ज़ाम की रेस में बने रहने के लिए। अब आप लोगों को ध्यान देना है नीचे इसका जो syllabus यहाँ पे रहेगा। तो देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया paper one, paper two, paper three. तो पेपर वन का क्या syllabus है, तो जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश का जो पोर्शन है आपका, इसमें से सौ सवाल हैं आपके जनरल अवेयरनेस के। तो history of India, Indian national movement, constitution of India, polity, governance, social justice, current affair, current events, national and international importance. तो इसमें आपके सौ सवाल रहेंगे। इंग्लिश वाला जो पोर्शन है तो इसमें आपसे comprehension, active passive, direct and direct, preposition, fill in the blank, synonyms, antonyms, sentence correction, common errors, punctuations, idioms, phrases. तो ये इंग्लिश का पार्ट है, जिसमें से I think यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ये आपके हम लोग कह सकते हैं ये ग्रामर वाला पार्ट आप लोगों से इसमें यहाँ पे पूछा ज़्यादा जाएगा। तो इंग्लिश के पचास सवाल इसमें पेपर वन में आपके रहेंगे। पेपर टू जो है, जो आपका ढाई ढाई घंटे का पेपर है, इसमें से देखिए सभी सेक्शन जो है आपका पच्चीस पच्चीस मार्क्स यहाँ पे कॉमन रहेगा। General intelligence, reasoning, mental ability ये पच्चीस का है। अर्थमेटिक, न्यूमेरिकल एबिलिटी तो ये भी पच्चीस का है। जनरल साइंस है ये भी पच्चीस का है। तो यहाँ पे इन्वायरमेंटल इश्यूज़ को लेकर climate change, biodiversity, economic, social development, इसके भी पच्चीस सवाल रहेंगे। एथिक्स, इंटीग्रिटी, एप्टीट्यूड तो इसमें पच्चीस सवाल है। डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग तो इसके भी आपके सवाल हैं। मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स, प्रैक्टिसेस, इसके भी सवाल हैं। नेशनल ज्योग्राफी के भी आपके इसमें सवाल रहेंगे। इसके बाद देखिए जो आपका ऐसे वाला पोर्शन रहेगा, तो ऐसे राइटिंग दो क्वेश्चंस रहेंगे हंड्रेड मार्क्स के। प्राइसे प्रेसाइसेस प्रेसिस राइटिंग जो है एक सवाल रहेगा तीस नंबर का। और यहाँ पे जो लेटर राइटिंग है, एप्लीकेशन राइटिंग, एक सवाल रहेगा इसमें बीस नंबर का। तो ये पूरा आपको जो है इसमें आपको एग्ज़ाम में आप लोगों से ये सारे सेक्शंस आपसे पूछे जाएँगे।
और देखिए एग्ज़ाम की सिटीज़ आपको यहाँ पे पहले ही बता दी गई थी, आप लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म में सारी जानकारी सिटीज़ की आप लोगों ने प्रोवाइड करा दी थी। हर राज्य में एक ही सेंटर, एक ही सिटी यहाँ पे रखी गई है, तो उनका ब्यौरा आपको इसमें यहाँ पे दे दिया गया है। तो दोस्तों जो भी जानकारी थी इसमें मैंने यहाँ पे कवर की। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे आगे की इन्फॉर्मेशन भी आपको मिलती रहे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। Thank you so much.